Welcome to all my friends students in NSC physics class by Dr HAMID SIR. दोस्तों आज मैं आपके लिए ट्वेल्थ बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए जो मॉडल सेट आए हैं उसका सॉल्यूशन लेके आया हूँ, ऑब्जेक्टिव के सॉल्यूशंस। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने जा रहा है, आप लोग पूरा ध्यान से देखें, समझें। सिर्फ ऑब्जेक्टिव रटने से नहीं होगा बल्कि इसको समझना भी होगा कैसे ये आंसर आया। तो मैं पूरा समझाने का भी कोशिश कर रहा हूँ। पहला क्वेश्चन है SI unit of surface density of charge. तो दोस्तों आपने सरफेस डेंसिटी ऑफ चार्ज पढ़ा था, चार्ज बाई सरफेस एरिया। तो चार्ज का यूनिट हुआ कूलम और सरफेस एरिया का मीटर स्क्वायर। इसमें जो सही ऑप्शन है वो coulomb into one by metre square. तो सही जवाब हो गया डी नंबर। दूसरा नंबर दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है एप्सिलॉन not का क्या वैल्यू होता है। ये हर किसी को उम्मीद है याद होगा, आपने क्लास में ही याद कर लिया था। ये वैल्यू होता है eight point eight five ten to the power minus twelve farad per metre. Farad per metre आप कह सकते हैं। तो इसलिए सही ऑप्शन जो हो गया वो ए हो गया। एप्सिलॉन not का दो यूनिट होता है, एक फेराड पर मीटर भी होता है। ये फॉर्मूला जो है फेराड पर मीटर कहाँ से होता है, तो capacity of sphere C equal four pi epsilon naught R था। कैपेसिटी का फेराड और आर का मीटर, उससे एप्सिलॉन not का निकाला जाता है फेराड पर मीटर। इससे सही जवाब ए नंबर होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है which of the following is the correct for electric intensity at a distance R from charge Q. एक छोटा सा क्यू चार्ज है, उससे आर डिस्टेंस पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का क्या फॉर्मूला होगा। तो ये फॉर्मूला आपने पॉइंट चार्ज के लिए ड्राइव किया था दोस्तों, equal one by four pi epsilon naught Q by R square. तो दोस्तों सही जवाब हो गया B number. Fourth number question कह रहा है कि which of the following is the correct for total electric flux from the whole surface if plus Q charge is placed inside any spherical surface. तो दोस्तों आपको क्या निकालना है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालना है। टोटल चार्ज क्यू है तो आपको निकालना है इलेक्ट्रिक फ्लक्स। ये सीधा सीधा गॉस थ्योरम हो गया। गॉस थ्योरम में ही आप पढ़ा है कि electric flux phi equal Q by epsilon naught. तो सही जवाब हो गया बी नंबर। <clears throat> पांचवा क्वेश्चन जो है, फिफ्थ क्वेश्चन में पढ़ रहा हूँ कि the electrical potential in equatorial position of electric dipole. देखिए दोस्तों ये जो इक्वेटोरियल पोजीशन लिखा गया है ये एक्चुअल में ब्रॉड ऑन पोजीशन होता है या परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पोजीशन होता है। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर पोजीशन पे जो इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल है ये हमेशा जीरो होता है। तो सही जवाब दोस्तों क्या हो गया, डी नंबर हो गया।
अब अगला क्वेश्चन देखिए, sum of charges on collecting plate and condensing plate of a charge capacitor is. तो दोस्तों जितना चार्ज कलेक्टिंग प्लेट पे प्लस में होता है, कंडेंसिंग पे उतना ही चार्ज माइनस में होता है। तो टोटल सम क्या होगा दोस्तों, ज़ीरो हो जाएगा। इसलिए सही जवाब जो हुआ वो सिक्स नंबर का दोस्तों क्या हो गया, ए हो गया ज़ीरो। अब ये कितना आसान क्वेश्चन, डायमेंशन ऑफ चार्ज पूछा गया था, तो उम्मीद है हम हर कोई जानना है ये ए टी था, वो ए टी या I T होता है। चार्ज का फॉर्मूला क्यू बराबर I T, electric current into time, electric current का ए और टाइम का टी। तो सही जवाब ए नंबर हो गया। अब दोस्तों हम लोग एट नंबर पे देख रहे हैं, which of the following quantity has unit volt by metre. तो दोस्तों इसके लिए आपको एक फॉर्मूला पढ़ाया गया था, equal minus D V by D R, minus D V by D R, D V that is voltage, potential difference जिसका unit volt, D R distance जिसका यूनिट मीटर, तो वोल्ट बाई मीटर, तो वोल्ट बाई मीटर ही ये किसका यूनिट हो गया, आप, आप क्या पढ़ा था, इलेक्ट्रिक फील्ड का formula equal minus D V by D. Electric field बोले, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोले, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ बोले, हो सकता है ये डी नंबर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, आ, बोर्ड एग्जाम में वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी नाम दिया जाए, वहाँ पे इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ दिया जाए, क्वेश्चन थोड़ा ट्विस्ट हो सकता है। तो सही जवाब होगा डी नंबर, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड बोला, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी बोला, इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ बोला, all are the same. Question number nine है the SI unit of relative permittivity. तो रिलेटिव परमिटिविटी दोस्तों पढ़ा था epsilon R equal epsilon by epsilon naught, epsilon by epsilon naught. तो उसका कोई यूनिट नहीं था, आपको याद है इसका कोई यूनिट नहीं होता था, नो यूनिट मतलब नन ऑफ these इसमें से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो कंडेंसर्स को पैरेलल में जोड़ रहे हैं, तो बताइए इक्विवेलेंट कैपेसिटी क्या होगी। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, आपने पैरेलल में जो फॉर्मूला पढ़ा था C equal C one plus C two, दोनों की कैपेसिटी सेम है तो C plus C that is two C होगा। तो सही जवाब हो गया दोस्तों ए नंबर। ये दसवां नंबर क्वेश्चन थे आपके। दोस्तों मैं अब next question, question number eleventh पढ़ रहा हूँ। इसमें एक सवाल पूछा जा रहा है आपसे, फॉर्मूला पूछा जा रहा है किसका दोस्तों, minimum deviation angle of a thin prism of refractive index mu and angle of prism A. तो दोस्तों इसके लिए फॉर्मूला मैंने आपको ड्राइव करके दिखाया था, delta equal A into mu minus one, A into mu minus one. तो अब म्यू माइनस वन पहले हो या बाद में, मल्टीप्लाई में कोई पहले बाद में हो तो चलता है। तो हमारा सही जवाब हो गया बी नंबर।
तो ग्यारह का क्या हो गया? B, delta angle of minimum deviation, A delta equal A into mu minus one, मतलब mu minus one into A, that is B हुआ सही करेक्ट जवाब। ये सोलर स्पेक्ट्रम कैसा स्पेक्ट्रम है दोस्तों? सोलर स्पेक्ट्रम जो है वो आपका कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि magnifying power of astronomical telescope for normal adjustment या magnifying power of astronomical telescope पूछा जा रहा है। तो दोस्तों एस्ट्रोनॉमिकल टेलीस्कोप में नॉर्मल एडजस्टमेंट, जिसको एडजस्टमेंट फॉर इन्फिनिटी कहते हैं, उसमें फॉर्मूला आपको ड्राइव किया गया, करवाया गया था minus F O by F E. तो सही जवाब ए नंबर हो गया। फोर्टीन नंबर में कह रहा है which of the following has maximum refractive index. तो दोस्तों इसका सही जवाब होगा डायमंड। डायमंड काफ़ी चमकीला होता है क्योंकि उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स काफ़ी हाई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो फिफ्टीन नंबर है आपसे पूछा जा रहा है which of the following formula is correct for image fringe width. Fringe की चौड़ाई का सही फॉर्मूला इनमें से कौन है? आपको चुनना है। फ्रिंज विड्थ को बीटा से डिनोट किया गया था, फॉर्मूला बताया गया था lambda D by two D, लेकिन आप यहाँ पे देख रहे हैं किसी में भी टू डी नहीं है। तो दोस्तों इसका मतलब ये है नहीं कि इसमें से कोई करेक्ट नहीं है। एक्चुअल में ये जो टू डी होता है ये दोनों सोर्स के बीच की दूरी हम लोगों ने माना था। कुछ बुक्स वाले क्या करते हैं, डिस्टेंस को ही टू डी ना मान के डी मान लेते हैं, इसलिए इसमें जो सही ऑप्शन होगा वो ए नंबर होगा, बीटा बराबर lambda D, D lambda by D. ये डी आप समझ लें कि दोनों जो कोहेरेंट सोर्सेस ऑफ लाइट है उनके बीच का डिस्टेंस है, इसलिए फिफ्टीन का जो सही जवाब होगा वो ए होगा। वन लाइट ईयर कितने के बराबर होता है? दोस्तों ये जो प्रकाश वर्ष होता है, लाइट ईयर होता है, ये आपको एलेवंथ में पढ़ाया था, ये डिस्टेंस का यूनिट है। एक साल में लाइट जितना डिस्टेंस कवर करता है that is called light year, जिसका वैल्यू आपको बताया गया है nine point four six into ten to the power fifteen metre होता है। तो दोस्तों ये एलेवंथ के यूनिट एंड डायमेंशन चैप्टर में पढ़ाए जाते हैं, पढ़ाए गए हैं आपको। ये सिक्सटीन का ए सही जवाब होगा। इस क्वेश्चन को दूसरे तरीके से भी बार बार रिपीट पूछा जाता है कि प्रकाश वर्ष इंग्लिश में लाइट ईयर कहते हैं कि लाइट ईयर किसका यूनिट होता है। लोग यहाँ पे कन्फ्यूज हो जाते हैं, ईयर से समझते हैं कि टाइम होगा, जबकि ये टाइम का यूनिट नहीं है दोस्तों। ये क्या है, डिस्टेंस कवर्ड बाय लाइट है, so it is unit of distance. इससे एक्चुअल में बहुत बड़ी दूरी जो होती है एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस जिसको कहते हैं, सूरज से ज़मीन की दूरी दो तारे के बीच की दूरी जो कि बहुत बड़ी दूरी होती है उसको नापने के लिए यूज़ किया जाता है। इसको एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट्स भी कहा जाता है। इसलिए light year is unit of distance, इसलिए इसका यूनिट जो होगा वो मीटर होगा। ये nine point four six ten to the power fifteen metre, that सही आंसर हो गया ए नंबर। अब लेंस मेकर फार्मूला क्या है? तो दोस्तों ये फार्मूला भी आपको क्लास में ड्राइव कराया जा चुका है। One by F equal mu minus one into one by R one minus one by R two. Actual में देखिए म्यू माइनस वन जो आया था वो एक्चुअल में होना चाहिए था mu two by mu one, लेकिन चूँकि हमारा फर्स्ट मीडियम एयर मानते थे हम लोग और लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू मानते थे, इसलिए म्यू माइनस वन हो जाता था। अगर ये मीडियम अलग अलग हो जाए तब ऐसे कंडीशंस में फॉर्मूला होगा one by F equal mu two by mu one minus one into one by R one minus one by. थोड़ा सा क्वेश्चन को ट्विस्ट किया गया है, तो सही जवाब जो होगा सेवनटीन का ए नंबर होगा। एटीन नंबर जो सवाल है, which of the following is correct for refractive index of water. Water का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होता है? तो दोस्तों ये भी आपने क्लास में निकाल चुके हैं कि 1.33 होता है। 1.33 refractive index of water is 1.33 होता है। तो सही जवाब हो गया डी नंबर। अब ये कह रहा है next question, least distance of distinct vision for normal eye. ये आप तो बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे ही रखने पे ऑब्जेक्ट साफ साफ से आपको दिखेगा। कितने डिस्टेंस पे दोस्तों? 25, जिसको कहते हैं least distance of distinct vision, जिसको हम लोगों ने कैपिटल डी से डिनोट किया था। दोस्तों आज की इस लेक्चर में इतना ही। अब नेक्स्ट के लिए मैं जल्द ही मिलूंगा दूसरे लेक्चर्स में। नेक्स्ट जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं उसको अगले एपिसोड में, अगले लेक्चर में बताया जाएगा। धन्यवाद।